ग्राम राठखेड़ा में तीन घरों में हुई चोरी,पुलिस पहुंची मौके पर, अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज। shivpuri जिले के पोहरी थाना क्षेत्र के ग्राम राठखेड़ा से आ रही है, जहां चोरों ने तीन घरों के ताले चटकाते हुए लाखों रुपए की चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। इस मामले की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट सहित स्नीफर डॉग को बुलाया, जहां पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। जानकारी के अनुसार पुलिस को सूचना मिली कि रात्रि में राठखेड़ा गांव में चोरी की वारदात हो गई है, जिसके चलते मंत्री का गांव होने के चलते पुलिस तत्काल सक्रिय हुई और वहां पूरी टीम के साथ पहुंची, जहां जाकर पता किया तो गांव के तीन घरों के ताले चटकाकर आरोपी चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। थाना प्रभारी मनोज सिंह राजपूत ने बताया है कि एक के बाद एक यहां तीन घरों को चोरों ने निशाना बनाते हुए चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। इन तीनों चोरियों में सबसे अहम बात यह रही कि तीनों ही चोरियों में आरोपियों ने ऐसे कमरे से चोरी की है जिसमें कोई नहीं सोता, पूरा परिवार दूसरे कमरों में सोता रहा और चोरों ने घर को साफ कर दिया। बताया गया है कि गांव के गजेंद्र वर्मा पुत्र बादामी लाल वर्मा उम्र पचपन साल बारह हजार पाँच सौ रुपये नकदी सहित सोने चांदी के जेवरात चोरी हुए हैं। इसके साथ ही दुर्गेश पुत्र कंचन लाल वर्मा के यहाँ दस हजार नकदी सहित सोने चांदी के जेवरात चोरी हो गए हैं। इसके साथ ही तीसरे घर में देशराज धाकड़ के घर को निशाना बनाते हुए पाँच हजार पाँच सौ रुपये सहित सोने चांदी के गहने चोरी चोरों ने कर लिए। पोहरी से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।